हेलो एवरीवन, तो फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल NEWTON 9.8 में। और आज हम लोग इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं नॉन यूनिफॉर्म Circular motion। तो इसको शुरू करने से पहले मैं एक बात आपको बता दूं कि हम लोगों ने पिछले वीडियो जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था यूनिफॉर्म Circular motion, तो उसमें हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था कि जो वेलोसिटी है यूनिफॉर्म Circular motion के केस में जो वेलोसिटी था आपका, अ, टेंजेंशियल डायरेक्शन में था, और उस केस में जो एक्सेलेरेशन होता था पार्टिकल का वो एक्सेलेरेशन रेडियल डायरेक्शन में होता था, जिसको हम लोग रेडियल एक्सेलेरेशन या सेंट्रीपिटल एक्सेलेरेशन बोलते थे, क्योंकि ये सेंटर की तरफ एक्ट होता था। तो हम लोगों ने ये सीखा कि इस रेडियल एक्सेलेरेशन के कारण जो कि परपेंडिकुलर है वेलोसिटी के, इस एक्सेलेरेशन के कारण जो पार्टिकल का है वो वेलोसिटी का डायरेक्शन बस चेंज होता था, इसमें इस एक्सेलेरेशन के कारण इसका स्पीड चेंज नहीं होता था। फिर से ध्यान सुनिएगा, ये जो वेलोसिटी है आपका, वेलोसिटी कुछ इस तरह से होता था, ए रेडियल कुछ इस तरह से होता था। ये ए रेडियल हमेशा वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होने के कारण, इस ए रेडियल के कारण this A radial was only responsible for changing the direction of velocity but not its magnitude. तो अब हम लोग क्या आता है कि अगर नॉन यूनिफॉर्म Circular motion हम लोग को पढ़ना है तो इस केस में वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, इट मीन्स स्पीड भी आपको क्या करना है, चेंज करना है। तो स्पीड चेंज कर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे कि एक एडिशनल एक्सेलरेशन लेंगे, और वो एडिशनल एक्सेलरेशन हमेशा वेलोसिटी के पैरेलल होगा, हमेशा वेलोसिटी के लाइन के अलॉन्ग होगा। तो उस एक्सेलरेशन के कारण क्या हुआ कि हम लोग अगर सपोज कीजिए कि वो एक्सेलरेशन हम लोग कुछ इस तरह से रखते हैं, हम लोग टेंजेंशियल डायरेक्शन में ए टी, तो उस एक्सेलरेशन के कारण इस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज होने वाला है। इस वेलोसिटी क्या चेंज होने वाला है, मैग्नीट्यूड। तो हम लोग इस केस में बोल सकते हैं कि आपका अगर नॉन यूनिफॉर्म Circular motion है तो उस केस में एक तो आपका एयर हो गया, हम लोग जानते थे, और दूसरा हो गया आपका एटी, और दोनों एआर और एटी का जो रिजल्टेंट रहेगा वो मिलकर हो जाएगा आपका नेट एक्सेलरेशन। वो क्या हो जाएगा, नेट एक्सेलरेशन, जिसको हम लोग एग्जैक्टली ए बोल सकते हैं। अब देखिए इस केस में क्या होगा कि पार्टिकल का स्पीड जो होगा बढ़ते जाएगा। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि देखिए एटी जो है आपका वेलोसिटी के डायरेक्शन में है, वेलोसिटी के साथ चल रहा है, तो इस केस में जो स्पीड है पार्टिकल क्या होने वाला है, बढ़ने वाला है। तो हम लोग ये नोट में डाल सकते हैं कि A R was only responsible, responsible for changing, changing the direction, ठीक है। और ये बोल सकते हैं कि hence an additional acceleration, is required to change the magnitude, magnitude of velocity, velocity, or you can say magnitude of velocity is what? It is nothing but the speed, right? So an additional acceleration will be required to change the magnitude of velocity. This acceleration will be along the velocity. This acceleration will be in tangential direction. Tangential acceleration called a tangential acceleration. हम लोग उसको, उसको ऊपर स्क्रॉल कर सकते हैं, कॉल्ड टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ठीक है। तो हम लोग को ये पता चला कि अगर आपको वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज करना है तो जो एक्सेलरेशन वेलोसिटी के अलोंग होना चाहिए। अगर आपको वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करना है तो क्या होना चाहिए, वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो हम लोग एक बात ऑलरेडी जानते थे इस बात को कि जो ए आर होता है वो आपका क्या होता था, वो आपका होता था वी ए स्क्वायर बाई आर हम लोग बोल सकते थे, V A square by R capital R radius हो जाएगा। इसको हम लोग बोल सकते थे ओमेगा स्क्वायर आर, और you can say omega into क्या बोल सकते हैं वी। अब क्या होता है कि, eh, this is only responsible for, this thing is only responsible for changing the direction, ठीक है। अब हम लोग का एक नया आता है ए टी, जिसको हम लोग बोल रहे हैं क्या, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ठीक है। तो ए टी का मतलब क्या है, हम लोग ए टी को निकालें कैसे, तो A T is nothing but rate of change of speed. A T क्या होगा, rate of change of speed. तो हम लोग रेट को कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, d mod v by d t, ये आपका हो rate of change of speed. और इसको हम लोग लिख सकते हैं तो d by d t, and what is the speed, omega into r. If you remember, the omega into r was the magnitude of velocity, but that is called speed. तो इसको हम लिख सकते हैं, रेडियस तो आपका कांस्टेंट होगा, तो हो जाएगा d omega by d t into क्या हो जाएगा r. What is the value of d omega by t, it is alpha. तो फाइनली हो जाएगा आपका अल्फा इंटू आर। तो जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है वो आपका होता है अल्फा इंटू आर. अल्फा जो है वो है angular acceleration. What is the alpha, it is angular acceleration. तो इस तरह से हम लोग का टोटल एक्सेलरेशन पता चल चुका है कि अगर आपको निकालना हो कि, अ, अगर आपको निकालना हो ए आर तो वो हो गया, अगर आपको निकालना है ए टी तो आपका दूसरा हो गया। तो नेट एक्सेलरेशन हम लोग बोल सकते हैं कि हेंस द ए हो जाएगा, A will be equal to under root A R square plus A T square.
A R square plus क्या हो जाएगा ए टी स्क्वायर। वन सेकेंड, हम लोग थोड़ा ए टी को छोटा लिखते हैं, तो ए आर स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा ए टी का स्क्वायर। अगर हम लोग बात करें एंगल की कि जो नेट एक्सेलेरेशन है वो आपसे पूछा करेगा कि नेट एक्सेलेरेशन वेलोसिटी से कितना एंगल बनाएगा, तो हम लोग ये दिखा सकते हैं कि दिस एंगल, याद रखिए ये जो एंगल है वेलोसिटी से है, तो this angle will be equal to you can see A T by A R. इस राइट एंगल ट्रायंगल में जो ए टी वैल्यू है, sorry that this theta will be equal to A R by A T. आप देख सकते हैं ए आर जो है परपेंडिकुलर हो जाएगा, ए टी क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। फिर से मैं नीचे दिखा देता हूँ यहाँ पर कि हम लोग ये बोल सकते हैं कि आपका जो किसी मोमेंट पे सपोज कीजिए कि वेलोसिटी कुछ इस तरह से है, तो उस मोमेंट पे ये वेलोसिटी हो गया। हम लोग एक्सेलेरेशन को दिखाने की कोशिश करें तो एक्सेलेरेशन कुछ इस तरह से आएगा कि ये हो गया आपका ए टी और ये आपका हो गया ए आर, ठीक है। तो जो नेट एक्सेलेरेशन है, नेट एक्सेलेरेशन है इस तरह से है कुछ। This is the value of net acceleration. If you want to calculate this value of theta, you know that this is also the length equal, this length is also equal to AR, right? तो हम लोग ये tan theta क्या बोल सकते हैं, the value of tan theta will be equal to AR by AT. वो आप AR AT calculate कर सकते हो जो भी दिया हो, हम लोग इसको इतना ही छोड़ते हैं। AR को आप कैलकुलेट कर सकते हैं V square by R से, ओमेगा स्क्वायर, जो भी वैल्यू दिया हो उसको आप यूज कर सकते हैं। हाँ, याद रखिए कि इस केस में है ये जो हम लोग ये अभी केस डिस्कस कर रहे हैं, that is accelerating non uniform circular motion. Means इस केस में जो पार्टिकल का स्पीड अप हो रहा है, स्पीड बढ़ते जाएगा क्योंकि एक्सेलरेशन जो है वेलोसिटी को सपोर्ट कर रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर कि speeding up non uniform what circular motion, right. अगर बाय द वे आपसे वो पूछने की कोशिश करे कि अगर आपका स्पीडिंग डाउन होगा, अगर आपका स्पीडिंग डाउन होगा तब हम लोग का सिचुएशन कैसा होगा, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि सपोज कीजिए कि पार्टिकल, हम लोग दूसरा केस डिस्कस करें स्पीडिंग डाउन, राइट। जो आपका स्पीड है सपोज कीजिए घट रहा है, तो उस केस में हम लोग को डिस्कस करना है। तो सपोज कीजिए आपका Circular motion हो गया, ठीक है, इस सर्किल के अलॉन्ग मूव कर रहा है, ये जो वेलोसिटी होगा कुछ इस तरह से होगा, ये आपका वेलोसिटी हो गया। अब हम लोग बात करते हैं एक्सेलेरेशन की। तो एक्सेलेरेशन तो आपको पता है कि एक्सेलेरेशन जो होता है हमेशा रेडियल डायरेक्शन में होता है। So this will be the value of A R, और ए टी जो होगा वो हमेशा अपोज करने की कोशिश करेगा, वेलोसिटी क्या करेगा, अपोज करने की कोशिश करेगा। तो जो ए आर ए टी का रिजल्टेंट आ जाएगा उस केस में कुछ इतना रिजल्टेंट हो जाएगा, ये हो जाएगा this is the this will the value of net acceleration. और इस केस में आप देख सकते हैं कि जो वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन के बीच का एंगल है वो ऑब्ट्यूस एंगल है। वेलोसिटी एक्सेलेरेशन के बीच का एंगल क्या है, ऑब्ट्यूस। तो अगर हम लोग ऐसा ही बोल सकते हैं कि इफ़ इफ़ हम लोग ये बोल सकते हैं कि v डॉट ए अगर लेस देन जीरो हो तो यह है स्पीड डाउन, इसमें क्या होगा, स्पीड डाउन हो जाएगा, ठीक है। अगर v डॉट ए जो है वो ग्रेटर देन जीरो है, ग्रेटर देन जीरो मतलब एक्यूट एंगल हो जाएगा आपका, जो लास्ट का केस था। अगर दो दो वेक्टर्स का dot product greater the positive कब आता है, जब दोनों का बीच का एंगल जो है वो एक्यूट एंगल है। अगर दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट निगेटिव आ रहा है तो ऑब्ट्यूस एंगल होगा, क्योंकि कॉस थीटा का वैल्यू ऑब्ट्यूस होने पे निगेटिव हो जाता है, एक्यूट होने पे क्या होता है, कॉस थीटा का वैल्यू पॉजिटिव। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं स्पीड अप होगा। और वही अगर आपका v डॉट ए जो है वो इक्वल टू जीरो हो जाए तो उस केस में हम लोग क्या यूनिफॉर्म Circular motion हो जाएगा ये। इस केस में क्या होगा, यूनिफॉर्म Circular motion. तो आपका इस तरह से तीन केस हो गए। तो हम लोग को एक बात यहाँ ध्यान रखना है कि अगर हम लोग, अगर हम लोगों को पता करना है कि स्पीड किस रेट से चेंज हो रहा है, तो स्पीड किस रेट से चेंज हो उसको पता करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि एटी का वैल्यू निकाल सकते हैं। उसको क्या निकाल सकते हैं, एटी का वैल्यू। एटी का वैल्यू ही रिस्पॉन्सिबल क्या होगा स्पीड को चेंज करने के लिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन कर लिया जाए। क्वेश्चन आपका ये है कि देखिए अब Circular motion का हम लोग जो कंक्लूजन है उसको कहाँ यूज कर सकते हैं। एक रैंडम क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि if velocity of particle is given as v is equal to two i plus three j plus root three k, ये आपका दिया हुआ है velocity, and acceleration is this much, acceleration is also given, then find the rate of change of velocity and you also have to calculate the rate of change of speed. अब देखिए rate of change of velocity अगर सोल्यूशन की बात करें तो आपको rate of change of velocity, rate of change of velocity आपसे पूछ रहा है, तो ये ही, ये तो आपका एक तरीके से एक्सेलेरेशन हो गया। ये क्या हो गया, एक्सेलेरेशन हो गया। तो एक्सेलेरेशन पूछ रहा है तो एक्सेलेरेशन का हम लोग मैग्नीट्यूड निकाल देते हैं। जो एक्सेलेरेशन का जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा वो हो जाएगा रूट ओवर आपका कितना हो जाएगा, three square plus one square, तो ये आपका आने वाला है अंडर रूट टेन, ठीक है। तो this with the rate of change of velocity three metre पर, under root ten metre per second square. And in second case they are asking the rate of change of speed. क्या पूछे हैं, the rate of change of speed. अब देखिए इसको हम लोग कैसे समझ सकते हैं कि स्पीड कैसे चेंज हो रहा है। तो सपोज कीजिए कि वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन आपका दिया हुआ है, दोनों का ऑब्वियसली लीनियर नहीं है दोनों का डायरेक्शन। तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि आप इस वेलोसिटी को ऐसे कुछ दिखा दीजिए, वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन कुछ एंगल पे बना रहा होगा, वेलोसिटी से कुछ एंगल पे एक्सेलेरेशन होगा। तो अब देखिए हम लोग को अभी ये पता चला है कि Circular motion में ये पता चला है कि जो नेट एक्सेलेरेशन है उसके दो कंपोनेंट्स हम लोग लिखते हैं। तो जो नेट एक्सेलेरेशन के दो कंपोनेंट्स हो जाएँगे, आप इसको बोल सकते हैं कि एक हो जाएगा ए पैरेलल, मतलब पैरेलल कहने का मतलब वेलोसिटी के पैरेलल का कंपोनेंट, और दूसरा बोल सकते हैं क्या, ए परपेंडिकुलर।
तो हम लोग कंक्लूजन से ये बोल सकते हैं कि जो नेट एक्सेलरेशन है उसका parallel component, this component will be responsible for changing the speed and this component will be responsible for changing the direction. एक तरीके से जो ए परपेंडिकुलर है this will work as a radial, this velocity will work as a radial acceleration, और जो ए पैरेलल है वो एक तरीके से आपका ए टेंजेंशियल हो जाएगा। तो अगर मैं बोलूं कि, अ, rate of change of speed पूछा जा रहा है तो rate of change of speed हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो आपको बेसिकली कैलकुलेट करना है डी ऑफ मॉड भी, मतलब मॉड भी मतलब वेलोसिटी का magnitude, D of mod v by D T, ये कैलकुलेट करना है आपको। तो इसको हम एक तरीके से बोल सकते हैं कि this will be nothing but a parallel. A parallel का मतलब मैं यहाँ एक्चुअली ए टी बोल रहा हूँ, उसको हम लोग ए टी Circular motion के नाम, Circular motion में पढ़ा करते थे उसको ए टी के नाम से, तो ए पैरेलल। और ए पैरेलल कंपोनेंट का होगा that will equal to a cos theta, means this is nothing but the component of acceleration along the velocity. हम लोग ये बोल सकते हैं कि this is nothing but component of a what along v. So the it is nothing but the component of acceleration along what velocity, right? तो हम लोग अगर इसको कैलकुलेट करें तो ऐसा बोल सकते हैं। अब याद रखिए कि हम लोग क-, किसी भी वेक्टर का कंपोनेंट दूसरे वेक्टर के अलोंग कैसे निकाला करते थे। तो मैं बोल रहा हूँ क्या कि अगर आपको कैलकुलेट करना है रेट ऑफ चेंज ऑफ स्पीड, जिसको हम लोग ए कॉस थीटा ए पैरेलल बोल रहे हैं, जो कि है आपका ए कॉस थीटा, तो ए कॉस थीटा का ए कॉस थीटा हम लोग ऐसे लिखते हैं, सॉरी। तो अगर हम लोग को ए कॉस थीटा का वैल्यू निकालना हो, ए कॉस थीटा का वैल्यू याद रखिए हम लोग ऐसे निकालेंगे a dot v divided v. हम लोग ये यूज़ कर रहे हैं, अ, डॉट प्रोडक्ट का, अ, application to find component of one vector along other, other vector. तो ये आपका ए कॉस थीटा दे देगा, ठीक है। याद रखिए ए डॉट भी क्या हो जाता था, ए भी कॉस थीटा, तो वहाँ से ए कॉस थीटा का वैल्यू क्या आता है, a dot v by v को डिवाइड कर देंगे। मैं बता दूँ कि आपका ए डॉट बी जो होता था वो होता था कितना, ए बी कॉस थीटा। तो यहाँ से सोचिए कि यहाँ से ए कॉस थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, a dot b by b, तो उसी को मैं यहाँ यूज़ कर रहा। तो इसको अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आ जाएगा ए डॉट भी। आपको एक्सेलेरेशन और वेलोसिटी का डॉट प्रोडक्ट निकालना होगा। देखिए आई आई के साथ जाएगा और जे जे के साथ जाएगा, तो three into two and then three into one हो जाएगा आपका, अ, टू इंटू थ्री। देखिए आई आई के साथ गया और फिर three into one plus three into one, के कैप तो जीरो हो जाएगा, डिवाइड वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है आप देख सकते हैं यहाँ पर हो जाएगा two square plus three square plus root three square which is three. So this value will become equal to nine and three twelve and four sixteen, and under root sixteen is, uh, four, right? So three into, uh, two which is six plus three nine by four. तो जो एक्सेलरेशन जो speed, rate of change of speed हो जाएगा ए टी हो जाएगा nine by four metre per second square. मतलब उस मोमेंट पे इस रेट से क्या हो रहा होगा, स्पीड की वैल्यू चेंज हो रही होगी। ठीक है, चलिए हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग एक दो और एप्लीकेशन देखेंगे, अपने आप कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, a projectile is projected with u at an angle theta with horizontal, then find radius of curvature at highest point. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या पूछ रहा है, हाईएस्ट पॉइंट। तो हम लोग इमेजिन करिए, हम लोग थोड़ा इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखना होगा कि रेडियस ऑफ कर्वेचर का मतलब क्या होता है। तो किसी पार्टिकल को यू थीटा एंगल से हम लोगों ने प्रोजेक्ट किया, तो ये पार्टिकल जो है कुछ इस तरह से जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से जाकर ऐसे गिरेगा। तो आपको पूछा जा रहा है रेडियस ऑफ कर्वेचर। याद रखिए पैराबोलिक पाथ होता है, सर्कुलर नहीं होता है जिसको आप सर्किल मान लीजिए। रेडियस ऑफ कर्वेचर को एक तरीके से आर बाई टू मान सकते हैं, वैसा नहीं करना है बेवकूफ़ी। रेडियस ऑफ कर्वेचर कहने का मतलब क्या होता है कि कोई भी पोर्शन पे, सपोज कीजिए ऐसा एक पोर्शन है, ठीक है, तो ये कुछ ऐसा भी हो सकता है। तो किसी ही पॉइंट पर अगर आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछ रहा है तो करना क्या है आपको कि उस पॉइंट के आसपास एक छोटा सा सेक्शन लेना है और उस सेक्शन को सर्किल का पार्ट मानते हुए एक सर्किल कंप्लीट करना है। तो उस सेक्शन को सर्किल का पार्ट मानते हुए आप सर्किल जब कंप्लीट करेंगे तो उस सर्किल का रेडियस क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। सर्कल क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो उसी चीज़ को हम लोग यहाँ यूज़ करें कि आपको हाईएस्ट पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछ रहा है तो हम लोग हाईएस्ट पॉइंट का एक छोटा सा पार्ट लेकर सर्किल कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। याद रखिए करेक्ट रिप्रेजेंटेशन नहीं हो सकता है, मैं एक रैंडम डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ। तो एक सर्किल कंप्लीट करेंगे और उस सर्किल का जो रेडियस होगा उसको क्या बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो अब देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं। मैं क्या बोलने वाला हूँ कि आप जब वेलोसिटी को रिजॉल्व करोगे तो आपको तो पता है कि हॉरिजॉन्टल में कितना होता है आपको यू कॉस थीटा, वर्टिकल में क्या होता है आपको पता है यू साइन थीटा। आप और ये भी बोलते हैं कि जब हाईएस्ट पॉइंट पे होता है तो उस मोमेंट पे इसके पास बस हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होता है जो कि होता है कितना, यू कॉस थीटा होता है। वर्टिकल कंपोनेंट क्या होता है, जीरो। तो अब याद कीजिए, हम एनालाइज कीजिए कि आपका यहाँ पर जो पार्टिकल है हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है, तो आप एक सर्किल जब कंप्लीट करेंगे तो सर्किल जो है एग्जैक्टली कुछ ऐसे आएगा उस पोर्शन का, क्योंकि याद रखिए वेलोसिटी हमेशा टेंजेंट में होती है। किसी भी Circular motion में वेलोसिटी का जो डायरेक्शन होता है हमेशा क्या होता है, टेंजेंट के डायरेक्शन में होता है। तो अगर आपका टेंजेंट जो है वो हॉरिजॉन्टल है तो आप जब उस पर एक सर्किल ड्रॉ करेंगे, टेंजेंट है आपका हॉरिजॉन्टल, जब उसको सर्किल ड्रॉ करेंगे तो सर्किल का सेंटर जो है एग्जैक्टली इस पॉइंट के जस्ट नीचे आएगा, आएगा बिल्कुल आएगा। तो मैं यहाँ एक सर्किल कंप्लीट कर देता हूँ, इसका काम हो चुका है हम लोगों का। तो मैं यहाँ एक सर्किल कंप्लीट कर देता हूँ। हम लोग अब बोल सकते हैं ये बात कि सर्किल का जो रेडियस हो जाएगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है, इतना। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर जो एक्सेलेरेशन है, आपको पता है कि ग्रेविटी जो होती है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करती है, तो यहाँ जो एक्सेलेरेशन है वो जी के बराबर है डाउनवर्ड के डायरेक्शन में। डाउनवर्ड के डायरेक्शन में क्या है, जी के बराबर। तो हम लोग ये बात देख सकते हैं यहाँ पर कि वेलोसिटी जो है एक्सेलेरेशन के एग्जैक्टली क्या है, परपेंडिकुलर। वेलोसिटी जो है एक्सेलेरेशन क्या है, परपेंडिकुलर। और हम लोगों ने ये भी सीखा है कि जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है, जो एक्सेलेरेशन का परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है, वो कितना होता है, वी स्क्वायर बी आर के बराबर। याद रखिए यहाँ जो ए जी है वो एक तरीके से ए आर की तरफ काम कर रहा है। जी क्या काम कर रहा है, ए आर की तरह काम कर रहा है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो ए आर होता है वो आप बोलते हैं कितना, वी स्क्वायर बाई आर उस मोमेंट पे, वी उस मोमेंट का वेलोसिटी होता है, आर उस पाथ का रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है, और ए आर का वैल्यू है क्या यहाँ, जी। तो जी को बोल सकते हैं वी का वैल्यू है कि यहाँ पर you cos theta, वहाँ पर जो वेलोसिटी है आपका u cos theta, so this will equal to v square by r, so you will get the value of r is equal to u square cos square theta by g. R की वैल्यू क्या हो जाएगी, u square cos square theta by g. अब देखिए तो बोलिए कि ए, मतलब ये इतना इजीली कैसे आ गया, तो इस केस में आपका इजी था। अगर हम लोग किसी और रैंडम पॉइंट पे कैलकुलेट करते तो वहाँ पर हम लोग को थोड़ा मुश्किल होती है, तो जिसको हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस करने वाले हैं। और हाँ, एक साथ ही साथ मैं एक भी एक आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो एक्सेलेरेशन है, यहाँ पर जो वेलोसिटी था आपका ऐसे आया था, जो कि था u cos theta, this velocity was equal to u cos theta, और एक्सेलेरेशन का एक ही कंपोनेंट था, मतलब एक तरीके से यहाँ पर इस मोमेंट पे एक यूनिफॉर्म Circular motion टाइप का हो रहा था। हाँ, इसके बाद भले ही वेलोसिटी चेंज होने लगेगा क्योंकि अपना डायरेक्शन ट्विस्ट कर देगा ये, तो इसके बाद भले ही वेलोसिटी सॉरी स्पीड चेंज होने लगेगा, लेकिन इस मोमेंट पे आपसे अगर पूछा जाए कि what is the rate of change of speed at this moment, so at this moment it will exactly equal to zero. Why? So because there is only one acceleration available, means the acceleration is exactly perpendicular to the velocity. Acceleration is only perpendicular to the velocity. So हम लोग ये बोल सकते हैं कि एक्सेलेरेशन अगर वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो, एक्सेलेरेशन अगर वेलोसिटी के क्या हो, परपेंडिकुलर हो, तो उस केस में वो एक्सेलेरेशन बस वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करता है, न कि उसका मैग्नीट्यूड चेंज कर पाएगा। हम लोगों ने अभी अभी सीखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे अगर पूछता कि the rate of change of velocity will be, rate of change of, sorry, rate of change of speed, so that will be equal to zero. हाँ, rate of change of velocity तो आपका एक्सेलेरेशन के बराबर होता है, नेट एक्सेलेरेशन, जो कि यहाँ भी अब क्या है, जी है। लेकिन rate of change of speed पूछता तो क्या बोलते हैं हम लोग, जीरो बोलते हैं। तो इसको हम लोग नोट में डाल सकते हैं कहीं पर, हम लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं कि इसको यहाँ से चलिए हम लोग शिफ्ट कर लेते हैं, हम लोग इसको नोट में कुछ इस तरह से डाल सकते हैं, सॉरी वन सेकेंड, हम लोग इसको नोट में कुछ इस तरह से डाल सकते हैं कि, कि the rate of change of acceleration हो गया। ये सब पॉइंट्स थोड़ा इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए हम लोग के इन पॉइंट्स को नोट डाउन करके रखना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग का तैयार है। तो इसको हम लोग ये बोल सकते हैं, फिर इसको हम लोग ये बोल सकते हैं, ठीक है। ये एक्चुअली तीन स्टेजेस में कंप्लीट किए गए हैं। हम लोग नोट में ये पॉइंट डाल सकते हैं कि at highest point, at highest point rate of change of speed is zero. उस मोमेंट पे स्पीड एग्जैक्टली, उस मोमेंट पे rate of change of speed क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in previous question, in previous question find the radius of curvature and rate of change of speed at the point of projection. अब देखिए इसमें हम लोग को जरूरत पड़ेगा, तो इसमें हम लोग देखिए इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं कि आपका फिर से प्रोजेक्टाइल तो वही है कि पार्टिकल ऐसे गया फिर ऐसे आया पैराबोलिक पाथ फॉलो करते हुए। यहाँ पर हम लोगों ने इसको वेलोसिटी दिया था यू, एंगल था आपका थीटा, एंगल क्या था थीटा। तो अब देखिए हम लोग इसको कैसे करते हैं। याद रखिए कि जो वेलोसिटी होता है किसी ही पाथ पे वेलोसिटी होता है हमेशा टेंजेंट के डायरेक्शन में, तो वेलोसिटी को तो हमेशा आपको टेंजेंट के डायरेक्शन में मानना ही है। जो वेलोसिटी है उस सर्कुलर पाथ के हमेशा टेंजेंट के डायरेक्शन में, तो उसको आप वेलोसिटी को अगर टेंजेंट के डायरेक्शन में मानिएगा तो आप जब सर्किल कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे तो सर्किल कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। सर्किल आपका वेलोसिटी को हम लोग टेंजेंट मान चुके हैं, ठीक है, और उसको टेंजेंट मानते हुए हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है सर्कल। हम लोगों ने क्या कंप्लीट कर दिया है ये सर्कल, ठीक है, ठीक है। अब देखिए मैं क्या बोलूँगा कि एक बात तो आपको पता है कि यहाँ पर जब पार्टिकल है तो उसके पास एक्सेलेरेशन तो आपको पता ही होता है कि एक्सेलेरेशन एक ही होता है, ग्रेविटी जैसे ही इसको छोड़ते हैं तो जी होता है, जैसे ही हाथ से इसको छोड़ेंगे तो एक्सेलेरेशन क्या होता है, जी एक्ट करता है। अब इस केस में क्या होगा कि इस जी के दो कंपोनेंट्स होंगे, इस जी के दो कंपोनेंट्स होंगे, जो एक कंपोनेंट होगा वो आपका रिप्रेजेंट, वो आपका आएगा रेडियल में और दूसरा कंपोनेंट आएगा टेंजेंशियल में। मैं दिखा देता हूँ इसको। जो सेंटर होगा इस तरह से कुछ होगा, तो जो एक कंपोनेंट हम लोग का रखेंगे जी का, वो हम लोग ए रेडियल के डायरेक्शन में रखेंगे और दूसरे कंपोनेंट जो जी का रहेगा उसको हम लोग ए टेंजेंशियल के डायरेक्शन में रखेंगे। तो इस कारण से यहाँ पर, इस कारण से जो यहाँ पर है वो वेलोसिटी का क्या करेगा, वेलोसिटी का डायरेक्शन भी चेंज करेगा। ए रेडियल जो है वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करेगा और ए टेंजेंशियल जो है वेलोसिटी का चेंज करेगा मैग्नीट्यूड, जिसको हम लोग स्पीड बोल सकते हैं। अब देखिए हम लोग को थोड़ा एंगल देखना है, तो एंगल देखने के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग कि ये हॉरिजॉन्टल से वेलोसिटी कितना बना रहा है, थीटा बना रहा है, ठीक है। तो अगर हॉरिजॉन्टल से थीटा बना रहा है और वेलोसिटी पे जो ए रेडियल है वो परपेंडिकुलर है, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा। आप ध्यान सोचिए मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, आपको थोड़ा देखने में दिक्कत हो सकता है। मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये जो वेलोसिटी हो गया यू हो गया, ठीक है, ये जो एंगल है हॉरिजॉन्टल से ये थीटा है और ये ग्रेविटी तो नीचे एक्ट कर रही है, ग्रेविटी किधर एक्ट कर रही है, नीचे, ठीक है। तो ग्रेविटी का दो कंपोनेंट है आपका, ए रेडियल और दूसरा कंपोनेंट है आपका क्या, ए टेंजेंशियल। तो ये अगर थीटा है तो ये एंगल हो जाएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि वेलोसिटी यू का जो डायरेक्शन है और ए रेडियल का डायरेक्शन है वो हमेशा परपेंडिकुलर होंगे। ए रेडियल हमेशा रेडियस की तरफ होता है, रेडियस के अलोंग होता है, यू किधर होता है, टेंजेंट के अलोंग, तो दोनों 90 डिग्री होता है। तो ये होगा आपका थीटा, तो ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा आपका। तो ये क्या बोल सकते हैं फिर से थीटा, ये क्या बोल सकते हैं फिर से थीटा। जो ए रेडियल का जो वैल्यू आ जाएगा आप देख सकते हैं यहाँ पर ए आर का जो वैल्यू हो जाएगा जी कॉस थीटा, और ए टेंजेंशियल का जो वैल्यू हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है कि ए टेंजेंशियल का जो वैल्यू हो जाएगा कितना हो जाएगा, जी साइन थीटा। चलिए अब हम लोग का दोनों को दोनों क्वेश्चन तैयार है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर आपको इस केस में कैलकुलेट करना है, कुछ भी कैलकुलेट करना है, आपको कैलकुलेट करना है radius of curvature, so I will say that A R will be equal to V S square by R, this is the formula, and the value of A R is equal to G cos theta. A R कितना हो गया, G cos theta, and the value of V is actually U, U square by R, और आर यहाँ से हम लोग निकाल देंगे तो क्या हो जाएगा, आर का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा U square upon G cos theta. तो ये आपका क्या हो जाएगा, radius of curvature at that point, at the point of projection, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। आपसे पूछा गया है rate of change of speed, rate of change of speed. तो स्पीड को कौन चेंज करता है, स्पीड को कौन चेंज करता है, स्पीड को चेंज करता है एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो वेलोसिटी के अलोंग है, और वहाँ पर हम लोग इसका नाम क्या दे रहे हैं यहाँ पर, ए टी। तो rate of change of speed that will equal to A T, and actually you have to take here G sine theta. लेकिन मैं बता दूँ आप इसको माइनस ले लिए, क्योंकि आपको ये बात तो पता है कि स्पीड यहाँ कमने वाला है, जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर आता है स्पीड कम रहा है। और लॉजिकली भी सोचा जाए कि ए टी जो है, ए टी आप देख चुके हैं, ए टी जो है, ए टी का डायरेक्शन वो वेलोसिटी के रिवर्स में है। तो अगर वेलोसिटी के रिवर्स में है तो एक तरीके से स्पीड को क्या करेगा, स्पीड को कम करते जाएगा। तो ए टी जो rate of change of speed that will equal to A T and this will equal to minus of G sine theta. तो ये है आपका कॉन्सेप्ट रेडियल एक्सेलरेशन और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का। याद रखिए जो एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो, फाइनल नोट है, जो एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो वो वेलोसिटी का क्या चेंज कर सकता है, वो वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज कर सकता है। और जो एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट वेलोसिटी के पैरेलल हो, अलोंग हो, वो क्या चेंज कर सकता है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, मतलब स्पीड चेंज कर सकता है। साथ ही साथ एक और बात आप ध्यान रखिए कि हम लोग अगर आपसे कहीं बोल दे कि, आपको बोले कि what is this value d v by d t, magnitude of rate of change of velocity, this is called magnitude of rate of change of velocity. इसको हम लोग पढ़ते हैं magnitude of rate of change of velocity. तो magnitude of rate of change of velocity, इसको तो हम लोग जानते हैं, ये एक्चुअली से एक्सेलेरेशन का मैग्नीट्यूड हो गया, एक्सेलेरेशन का मैग्नीट्यूड हो गया। लेकिन वही आपसे कोई पूछे what is, uh, the, what is the value of, wait one second, d mod v by d t, इसको तो आप, मैथमेटिकली तो आप जान चुके हैं, लेकिन इसको बोलेगा कैसे, वो बोलेगा कि what is the rate of change of magnitude of velocity. This is nothing but, uh, in language you can write it as rate of change of what, magnitude of velocity. और इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं ए कॉस थीटा। इसको क्या बोलते हैं, ए कॉस थीटा, मतलब एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट, एक्सेलेरेशन का कंपोनेंट वेलोसिटी के अलोंग, जिसको हम लोग ए, ए पैरेलल ही बोलते हैं या ए टेंजेंशियल ही बोलते हैं Circular motion के केस में। तो इस दोनों बात को ध्यान रखिए कि जो मैग्नीट्यूड है, देखिए इसी वर्ड्स को हम लोग थोड़ा ट्विस्ट कर दे तो एक आपका हो गया magnitude of rate of change of velocity, that is nothing but equal to magnitude of acceleration, right. And इधर asking about, uh, rate of change of magnitude of velocity, तो इसमें पूछा जाए कि rate of change of speed, तो rate of change of speed क्या हो जाएगा आपका ए कॉस थीटा। तो इस तरह से आपका जो है uniform circular motion, non uniform circular motion को हम लोग, अ, कंप्लीट कर चुके हैं। क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस कीजिएगा, ये सब कॉन्सेप्ट्स काफ़ी काम आते हैं, लॉजिकल कॉन्सेप्ट्स हैं। यहाँ हम लोग को ये भी समझ में आ चुका है कि आखिर एक्सेलेरेशन का मतलब, एक्सेलेरेशन जो होता है rate of change of velocity होता है, ठीक है। तो एक्सेलेरेशन अगर rate of change of velocity होता है, लेकिन उसमें भी अगर हम लोग स्पेसिफिकली जाएँ तो एक्सेलेरेशन के भी दो पार्ट्स हो जाते हैं, एक एक्सेलेरेशन जो वेलोसिटी के पैरेलल हो और दूसरा एक्सेलेरेशन जो वेलोसिटी क्या है परपेंडिकुलर। वेलोसिटी के पैरेलल एक्सेलेरेशन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज करेगा, वेलोसिटी के परपेंडिकुलर एक्सेलेरेशन जो रहेगा वेलोसिटी क्या करेगा चेंज, डायरेक्शन चेंज करेगा। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी प्रॉब्लम्स देखेंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय।